हेलो दोस्तों, नोटिफाई Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं यूपी scholarship 2022-23 के बारे में। यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, जैसे कि फॉर्म का करेक्शन कब से स्टार्ट होगा, करेक्शन में क्या-क्या चेंज कर सकते हैं, scholarship मेरा कब से आएगा, जिनका पेंडिंग दिखा रहा है उनका क्या होगा, जिसका वेरीफाइड हो गया है उनका scholarship कब तक आएगा, जिसका यूआईडी इनेबल कर दिया गया है उनका कैसे सही होगा। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में प्रोवाइड की जाएगी। जो लोग भी नए हैं या फिर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं कि फॉर्म करेक्शन कब से स्टार्ट होगा। ओके फ्रेंड, तो यहाँ पे सबसे पहले हम पहला पॉइंट हमारा ये है कि फॉर्म करेक्शन कब से स्टार्ट होगा। देखिए, जो फॉर्म करेक्शन का डेट है पहले 20 दिसंबर 2022 किया गया था, क्योंकि जो scholarship का लास्ट डेट था वो नवंबर ही था। ओके, तो जैसे कि फॉर्म का लास्ट डेट वो बढ़ा के 26 दिसंबर 2022 कर दिया गया है। चाहे आप रिन्यूअल हो चाहे फ्रेश हो, आपको अपना 26 दिसंबर 2022 अपना रजिस्ट्रेशन और फाइनल सबमिशन कर लेना है। और जो हार्ड कॉपी जमा करना है 30 दिसंबर 2022 तक करना है अपना हार्ड कॉपी इंस्टीट्यूट लेवल पे, विद्यालय या फिर अपने कॉलेज लेवल पे, ठीक है। तो ये जो है करेक्शन का डेट पहले 20 तारीख तो डिसाइड किया गया था, लेकिन जो डेट बढ़ने की वजह से, फॉर्म एक्सटेंड करने की वजह से जो करेक्शन है वो पोस्टपेंड हो गया, यानी कि आगे बढ़ा दिया गया है। अब ये डेट कब से मतलब ये हो सकता है, तो आपको बता दें कि ये 15 जनवरी, ओके, ये 15 से लेके 20 जनवरी, ओके, ये 15 से लेके 20 जनवरी से पहले पहले आपका जो करेक्शन है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। जब तक पूरे फॉर्म, जब तक पूरा फॉर्म जब तक सबमिट नहीं हो जाएगा इंस्टीट्यूट या फिर कॉलेज लेवल पे, तब तक ये जो करेक्शन का डेट आएगा नहीं, क्योंकि सबका एक साथ ही करेक्शन होना रहेगा। ओके, तो अभी तक तो 30 तारीख ये दिसंबर लास्ट तक तो फॉर्म ही मतलब हार्ड कॉपी जो कॉलेज तक सबमिट होंगे या फिर फॉरवर्ड होंगे। तो उसके बाद जनवरी में भी 1 जनवरी से लेके 20 जनवरी के मध्य जो आपका करेक्शन का डेट है वो स्टार्ट हो जाएगा, आप उसमें करेक्शन कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट हमारा पॉइंट जो है करेक्शन में क्या-क्या चेंज कर सकते हैं। तो देखिए, हमको करेक्शन है, हमारा कुछ भी मिस्टेक हो गया, फाइनल सबमिट हो गया है और हमने हार्ड कॉपी अपने कॉलेज में जमा कर दिया है और उन्होंने उस हार्ड कॉपी को फॉरवर्ड भी कर दिया गया है और आपके स्टेटस में कुछ गलत दिखा रहा है, ठीक है। तो आपको लग रहा है कि मैंने फॉर्म में कुछ भी अपना रोल नंबर हो गया, अपना नेम हो गया, कुछ भी आपने गलती कर दिया है, तो उसमें से आप क्या क्या चेंज कर सकते हैं। तो आपको हम बता दें, आपने पहले रजिस्ट्रेशन किया था, देखिए जो सॉरी ओके, देखिए तो यहाँ पे जो आपका आ, सबसे पहले आता है जो टेंथ का रोल नंबर है, ठीक है, टेंथ का रोल नंबर, टेंथ का रोल नंबर आपका चेंज नहीं होगा। ओके, आपका मोबाइल नंबर, ओके, आपका मोबाइल, आपका ईमेल, ठीक, आपका मोबाइल, आपका ईमेल, ये चेंज नहीं होगा। ओके, आपका मोबाइल, आपका ईमेल, आपका हाई स्कूल का रोल नंबर और आपका नेम, ओके, आपका नेम, और हाई स्कूल में आपका जो भी आ, आपका मतलब स्कूल रहा होगा, आपका जो भी स्कूल रहा होगा, ठीक है, ये इतना चेंज नहीं होगा। और आपका जो नेम हो गया, ठीक है, आपका जो नेम हो गया इसमें भी चेंज नहीं होगा। तो देखिए क्या क्या चेंज नहीं होगा आपके करेक्शन में, आपका जो नाम रहेगा उसको वो चेंज नहीं होगा। <clears throat> ओके, और आपका जो हाई स्कूल का रोल नंबर है ये आपका चेंज नहीं होगा, मोबाइल नंबर है ये चेंज नहीं होगा, आपका ईमेल आईडी है वो चेंज नहीं होगा। ओके, और आपके मतलब हाई स्कूल के हाई स्कूल का जो आप रजिस्ट्रेशन कर समय अपने कॉलेज का नेम भरे हैं वो चेंज नहीं होगा। इसके अलावा जो भी बचते हैं, ठीक है, आपके फादर्स नेम में कुछ गलती हो गया उसको चेंज कर सकते हैं, आपके मदर नेम उसको चेंज कर सकते हैं। ओके, और बाकी जो कुछ भी है आपका प्रीवियस ईयर का डाटा, मतलब आपका मार्क मिसमैच हो गया है या फिर रोल नंबर कुछ आप गलत भर दिए हैं, तो कुछ भी आप भरे रहेंगे, आपका अकाउंट नंबर आप गलत भर दिए हैं, तो सारा इसमें चेंज कर सकते हैं, बस इतनी सारी चीज़ों को छोड़ा के। ओके, बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। यहाँ पे हमारा नेक्स्ट पॉइंट है scholarship कब से स्टा-, आना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए जो बच्चे इलेवेंथ ट्वेल्थ से पहले के थे, ठीक है ना, उनका scholarship आ रहा है प्रेजेंट टाइम में। scholarship मतलब मिड दिसंबर यानी 15 दिसंबर तक बहुत सारे बच्चों का scholarship आया था, ठीक है। वो भी किन छात्रों का आया था, जो लोग हाई स्कूल मतलब नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ वाले थे। लेकिन ट्वेल्थ के बाद यानी बारह के बाद जो भी छात्र पढ़ रहे होंगे, ग्रेजुएशन और अंडर ग्रेजुएट वाले जो छात्र होंगे, इसका scholarship अभी तक नहीं आया है। तो मे बी पॉसिबल है कि तेईस दिसंबर से और तीस दिसंबर के बीच भी जिसका फॉर्म वेरीफाइड हो चुका है, ठीक है ना, जिसका फॉर्म वेरीफाइड हो चुका है उसी का scholarship आएगा। बाकी जिसका पेंडिंग दिखा रहा है, देखिए जिसका भी फॉर्म प्रेजेंट टाइम में पेंडिंग दिखा रहा है, आ, मतलब करंट स्टेटस पेंडिंग शो कर रहा है, उनका scholarship कब तक नहीं आएगा, जब तक कि वहाँ पे verified recommended by district scholarship committee नहीं शो कर देता, ठीक है। और जिनका फॉर्म वेरीफाइड हो चुका है, सब कुछ करेक्ट है, सब कुछ सही दिखा रहा है, तो उनका scholarship हो सकता है कि तेईस तारीख से उनका फॉर्म, उनका scholarship उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा, अगर आपके फॉर्म में कुछ भी गलती नहीं है तो। अब पेंडिंग वाले क्या करें, देखिए पेंडिंग वालों का अगर डिस्ट्रिक्ट पे पेंडिंग है तो उनको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, वो लोग निश्चिंत रहें। जब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपका फॉर्म वेरीफाई हो जाएगा तो आपका सारा फॉर्म जो है स्टेटस सही हो जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि आप, आपका स्टेटस कैसे शो करेगा, ओके, जिससे आपकी scholarship आएगी। तो फ्रेंड बात कर लेते हैं कि किन छात्रों का scholarship इस बार तेईस तेईस दिसंबर से उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होना स्टार्ट हो जाएगा। तो जिनका भी करेंट स्टेटस में verified recommended by district scholarship committee show कर रहा है, बस उन्हीं छात्रों का जो scholarship है उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर या फिर क्रेडिट कर दिए जाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, इनका जो वेरीफाइड बाय बैंक है, तो यहाँ पे देखिए क्या शो रहा है, U I D never enable for D B T has beneficiary Has been create based on account यहाँ पे ऐसे शो हो रहा है। तो यहाँ पे वेरीफाई बाय बैंक आपका शो होगा, तभी आपका जो पैसा है आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट किए जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपका ऐसा शो हो रहा है तो आप अपने बैंक अकाउंट में बैंक में जाके संपर्क करके अपना आधार और पैन कार्ड लिंक कराइए, ठीक है। और जिनका वेरीफाई हो चुका है बस उन्हीं छात्रों का इस बार scholarship मिलेगा, और जिनका पेंडिंग दिखा रहा है, जैसे कि आपको दिखा दे रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे किन छात्रों की scholarship नहीं आएगी, जिनका अभी भी पेंडिंग शो कर रहा है कि पेंडिंग है डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी। जब तक ये verify recommended by district scholarship committee नहीं हो जाता तब तक आपकी scholarship नहीं आएगी। देखिए यहाँ पे करंट स्टेटस में ये सब ऐसे कुछ mismatch roll number, enrolment number, mark not match करके शो हो रहा है हो रहा है। ये क्यों शो हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे जो है अभी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर वेरीफाई नहीं हुआ है। जब डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ये वेरीफाई हो जाएगा तो जो करंट स्टेटस है ऑटोमेटिक ये सही हो जाएगा। तो जिनका भी last year verify data, enrolment, roll number, mark mismatch, not match ऐसे कुछ करके शो हो रहा है तो वो लोग निश्चिंत रहे। जब तक यहाँ पे आपका आ, सही नहीं हो जाता, मतलब verify recommended by district scholarship committee show नहीं कर देती, तब तक आप लोग को अभी कुछ नहीं करना है, आप लोग को कहीं नहीं जाना है। जब ये वेरीफाई हो जाएगा उसके बावजूद अगर ये शो हो रहा है करेंट स्टेटस में, तो आप लोग अपने करेक्शन में करेक्शन कर लीजिएगा। तो जब तक ये पेंडिंग शो होगा अभी इन छात्रों की scholarship नहीं आएगी। I hope आपको ये समझ में आया होगा। देखिए और response pending by P F M S, तो यहाँ पे पेंडिंग है, इसको भी यहाँ से हटना होगा, यहाँ पे हटाना होगा जब ये पेंडिंग हट जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे डेट मेंशन हो जाएगा, तो समझ लीजिए आपका मतलब बैंक भी सही है और आपका जो फॉर्म है पूरी तरीके से सब कुछ सही भरा गया है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। जो लोग भी नए हैं या फिर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.